ओम श्री परमात्मने नमः। मैं प्रोफेसर हरि हृदय अवस्थी Awasthi's Ayurveda anatomy yoga and spirituality channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। हम लोग पंचतंत्र की कहानी पर एक सीरीज़ बना रहे हैं तो उसी में एक और कहानी आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं, और वो कहानी है तीन बच्चों की और एक चोर की। और कहानी का नाम है चोर की सद्बुद्धि। तो चोर की सद्बुद्धि कहानी है। तो एक राजा था, उसका एक लड़का था और एक व्यापारी का लड़का था और एक जो है मंत्री का लड़का था। तीन लड़के थे और ये तीन लड़के आपस में मित्र थे और वो आपस में खेलते थे और वो खेलते हुए धीरे धीरे बड़े होते गए। अब वो काफ़ी बड़े हो गए थे तो राजा को चिंता हुई कि अब जो है इनको कुछ ना कुछ काम करना चाहिए। तो तीनों के माता पिता को ये चिंता हुई कि अब इन्हें कुछ काम करना चाहिए। तो राजा ने अपने पुत्र को बुला के कहा कि देखो, अब तुम काफ़ी बड़े हो गए हो, अब राजकाज संभालो और तुम्हें कुछ काम करना चाहिए। और इसी प्रकार मंत्री ने भी अपने लड़के को बुला के कहा कि अब तुम काफ़ी बड़े हो गए हो, खेल कूद अब ये छोड़िए और अब कुछ काम करना करो और कुछ कमाई करना चालू करो। यही जो है व्यापारी ने अपने पुत्र को बुला करके कहा कि अब तुम काफ़ी बड़े हो और खेल कूद बेटा छोड़ दो और अब जो है तुमको कुछ व्यापार करना चाहिए, धन कमाना चाहिए, क्योंकि अब आप काफ़ी बड़े हो गए हैं। तो तीनों की ये बात हुई। फिर एक दिन वो जो है एक पेड़ के नीचे इकट्ठा हुए और उन, और ये सोचने लगे कि अब हम लोगों को क्या करना चाहिए, क्योंकि रोज़ रोज़ ये बात उनकी माँ और पिता बोल रहे थे कि भाई तुम्हें अब कुछ करना चाहिए और कमाना चाहिए, धन कमाना चाहिए, अब आप काफ़ी बड़े हो गए हैं। तो उन्होंने विचार किया कि अब हमें किस प्रकार से धन कमाना चाहिए। तो वो एक पेड़ के नीचे थे और इकट्ठा हुए और तब एक व्याप, उस व्यापारी के पुत्र ने कहा कि मैं एक जगह ऐसी जानता हूँ जहाँ पर जो है पहाड़ के ऊपर जो है रत्न पाए जाते हैं, वहाँ से चल के हम लोग रत्नों का व्यापार भी कर सकते हैं। तो वो जो है तीनों मित्र चल दिए और उस पहाड़ के पास पहुँचे और पहाड़ के पास वो रत्नों को ढूँढने लगे, डायमंड को ढूँढने लगे, हीरे और मोती ये जो चीज़ें होती हैं उन्हें जो है जो है रत्न बोलते हैं। तो उनको एक एक रत्न मिला और वो तीनों उन रत्नों को प्राप्त करके सोचने लगे अब चलिए घर चलते हैं, फिर आएंगे। तो वो जब नीचे आ रहे थे तो घना जंगल था तो उन्हें लगा कि चोर, डाकू ये हमको पकड़ सकते हैं और वो जो है हमारे से छीन सकते हैं। इसलिए उनको दिमाग में एक युक्ति आई कि उन्होंने वो जो रत्न थे तो वो उनको निगल लिया और वो जिससे कि पेट में चले जाएँगे और फिर जो है मल के सहारे दूसरे दिन निकल के हमको मिल जाएँगे। तो ऐसा सोच करके उन्होंने वो रत्नों को निगल लिया और वो पेट में चले गए उनके। और जब वो रत्नों को निगल रहे थे, तब एक व्यक्ति ने उनको देख लिया जो चोर था, ठग था, और वो उनके पास आया थोड़ी देर में और कहने लगा कि मैं बहुत अकेला हूँ और डरा हुआ हूँ और कृपया आप मेरे को साथ में ले चलें, जिससे मेरा भी ये जंगल पार हो जाएगा और आपके सहारे मैं भी जो अपने घर पहुँच सकूँगा। तो तीनों ने सोचा कि ये अकेला है, हम तीन जने हैं और युवा हैं, शक्तिशाली हैं तो ये तो हमारा कोई नुकसान नहीं कर सकता। और चलो किसी की सहायता करनी चाहिए, जो मार्ग में सहायता मांगे तो उनकी सहायता करनी चाहिए। तो ऐसा उनको का विश्वास था। तो उनकी सहायता करने के उद्देश्य से वो उनको साथ ले ले लिया। वो चोर था, ठग था तो उसका ये था कि जब हमें मौका लगेगा तो हम जो है इनसे ये हीरे ठग लेंगे। तो वो वहाँ से गुजर रहे थे तो एक गांव के पास से जब वो गुजरने लगे, तब जो है मुखिया का घर पड़ा और मुखिया के घर के दरवाजे के पास एक जो है तोता था। और तोता जो है में एक इतनी शक्ति थी कि वो पहचान जाता था कि उसके पास दूसरे व्यक्ति के पास क्या चीज़ें हैं और वो आदमी की तरह बोलता था। तो तोता बोला कि इनके पास हीरे हैं हीरे हैं हीरे हैं, ये जो लड़के हैं इनके पास हीरे हैं हीरे हैं। और मुखिया ने ये सुन लिया। और मुखिया ने सुन लिया तो उनको पकड़ लिया और जो है उनसे कहा कि तुम हीरे मेरे को दे दो। तो वो हीरे जो है उनके पास तो पेट में चले गए थे तो वो कैसे देते? तो उन्होंने कहा हमारे पास हीरे नहीं हैं और आप हमारी तलाशी ले सकते हैं। तो मुखिया ने उनकी तलाशी ली और तलाशी लेने पर हीरे नहीं मिले तो उन वो जाने लगे। तो फिर जो है तोता चिल्लाया, हीरे हैं हीरे हैं, इनके पास हीरे हैं हीरे हैं। तो मुखिया ने ये सोचा कि ये तो कभी जो है तोता झूठ नहीं बोलता और हमेशा सच ही इसने बोला है, तो कुछ ना कुछ हो, इनके पास हीरे हैं ज़रूर। ये कि बता नहीं रहे। तो उन्होंने कहा कि कहाँ छुपाए हैं ये बता दो तो जो है हम तुमको छोड़ देंगे। लेकिन वो ये कैसे बताते कि कहाँ पे हीरे हैं, तो वो उन्होंने बताया नहीं। तो जो है मुखिया ने उन्हें एक कमरे में बंद कर दिया। और जब वो कमरे में बंद कर दिए गए और कहा कि अब तुमसे सवेरे बात की जाएगी, रात हो चुकी थी, तो ताला लगा दिया कमरे में। तो जो है वो चारों जो है दुखी थे और जो है वो सो गए। और सवेरा हुआ तो मुखिया जो है धारदार चाकू लेकर के आया और कहने लगा कि देखो तुम जो है मेरे को बता दो कि जो है हीरे कहाँ हैं और नहीं तो मैं तुम सबको जो है मार दूँगा। और तोता भी साथ में था तो तो, तो ने कहा कि जो है इनके पास हीरे हैं हीरे हैं हीरे हैं। तो ये जब बात हुई कि हम तुमको मार देंगे और तुम्हारा तो चोर ने सोचा कि जो है ये बच्चे जो हैं इन्होंने तो मेरी सहायता की उसके दिमाग में एक सदविचार आया कि जो है आ, मैं सबसे पहले मरूं। तो उसने कहा कि देखो भाई तोता जो ये कह रहा है कि इनके पास हीरे हैं हीरे हैं और ये कहीं शरीर में छिपाए हैं, ये भी बोल रहा था तोता कि पेट में छिपाए हैं, पेट में छिपाए हैं। तो उस चोर ने कहा, क्योंकि चोर के पेट में तो हीरा था नहीं तो चोर ने कहा कि सबसे पहले आप मेरे को मारिए और ये तोता झूठ बोल रहा है और तोते को ये ऐसा कैसे ज्ञान हो सकता है कि हम लोग पेट में छिपाए हुए हैं। तो चोर के ने कहा कि आप सबसे पहले मेरा पेट फाड़ो। तो चोर के पेट को जो है उसने फाड़ा और उसमें जो है हीरा नहीं मिला। तो मुखिया ने जब चोर के पेट को फाड़ा और उसमें हीरा नहीं मिला तो उसको बहुत दुख हुआ कि मैंने बिना मतलब में एक व्यक्ति की हत्या कर दी और मेरे को पाप लगेगा। और ये तो जो है तोता तो पक्षी है और कभी कभी इसको शायद ज्ञान ना हो और वैसे ही बोल रहा हो। तो ये बात उसके दिमाग में आई। तो उसको बड़ा दुख हुआ कि मैंने एक व्यक्ति को मार दिया, अब मैं इन तीनों को भी मार दूं तो मेरे को चार लोगों को मारने का पाप लगेगा, ऐसा सोचा उसने। और उसने उन तीनों लड़कों को छोड़ दिया जो राजा का पुत्र था, मंत्री का पुत्र था और व्यापारी का पुत्र था। तो इस प्रकार तीनों के प्राण की रक्षा हुई, लेकिन चोर शहीद हो गया। तो इस कहानी से बच्चों ये शिक्षा मिलती है कि जब कभी जो है बुरे से बुरे व्यक्ति के दिमाग में भी कभी-कभी अच्छे विचार पैदा हो जाते हैं, और जब कभी अच्छे विचार पैदा होते हैं और उसके ऊपर कोई व्यक्ति चलता है तो सदैव ही भलाई होती है। क्योंकि वो चोर था, लेकिन उसके दिमाग में विचार आया कि इनके प्राणों की रक्षा करनी चाहिए, तो तीनों के प्राणों की वो रक्षा कर सका। तो चाहे दुष्ट व्यक्ति के भी हृदय में भी अगर जो है ये विचार आए कि, कि सहायता करनी है तो उससे जो है भलाई ही होती है। तो पहली चीज़ ये इस कहानी से शिक्षा मिलती है। और दूसरी है कि जिस आदमी के विचार स्थिर नहीं रहते उसे धोखा खाना पड़ता है, क्योंकि जो है मुखिया स्थिर नहीं, बुद्धि नहीं था। तो इस प्रकार से ये दो जो है शिक्षा इस कहानी से मिलती हैं और आप सबने बहुत ध्यान से कहानी सुनी और देखी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर यह कहानियाँ आपको पसंद आ रही हैं पंचतंत्र की, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें, जिससे कि सभी को ये ज्ञान मिल सके। Thank you, thank you all.